आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके Jio Phone Next में यहाँ पर व्हाट्सएप एप्लीकेशन वर्क नहीं कर रहा है, यानी कि Whatsapp Nahin Chal Raha Hai, या फिर आपके फ़ोन में ये ओपन नहीं होता है, तो व्हाट्सएप अगर वर्क नहीं कर रहा है, चल नहीं रहा है Jio Phone Next में, तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। यहाँ पर इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स में आने के बाद ऐप्स एंड नोटिफिकेशंस का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा see all apps. See all apps पर क्लिक करके आपके यहाँ पर फ़ोन के सारे एप्लीकेशन आ जाएंगे। तो नीचे स्क्रॉल करिए और नीचे आपको मिलेगा व्हाट्सअप। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलता है तो व्हाट्सअप पर आप क्लिक करके रखिए और ऐप इन्फो का अगर ऑप्शन आता है तो इस पर क्लिक करिए और सेम पेज आपके सामने आ जाएगा। अब यहाँ पर एक फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके ओके करिए। उसके बाद परमिशंस पर क्लिक करके सारी परमिशन को अलाउ करिए। तो इस टाइप से आप सारी परमिशन को अलाउ कर दीजिएगा। उसके बाद आपको मिलेगा स्टोरेज एंड कैशे, इस पर क्लिक करके आपको क्लियर कैशे का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करिए। और क्लियर स्टोरेज नहीं करना है, इससे आपकी आईडी लॉग आउट हो जाएगी, तो फिर से नंबर ओटीपी एंटर करना पड़ेगा आपको। उसके बाद नीचे एडवांस पर क्लिक करके नीचे आपको मिलेगा ऐप डिटेल्स, इस पर क्लिक करके गूगल प्ले स्टोर ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर अगर आपको कोई अपडेट का ऑप्शन शो होगा, यानी कि अपडेट का ऑप्शन मिलेगा, तो आप व्हाट्सएप मैसेंजर को अपडेट कर लीजिएगा। उसके बाद आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी और आपके फ़ोन में व्हाट्सएप वर्क करने लग जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।